आप सभी का स्वागत है CUCCESS KEY98 में। और रेलवे के तरफ से बहुत बड़ी नोटिफिकेशन निकल कर आ रही है, जो एक साल से आप सभी को इंतजार था एनटीपीसी को लेकर। कुछ तो खबर रेलवे की तरफ से आए कि एग्जाम करवाना है कि नहीं करवाना है। एक नोटिफिकेशन आज के डेट में यानी 2 मार्च को रिलीज किया गया है रेलवे के तरफ से ऑफिशियली। मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले बोलूंगा कि कृपया कर करना आप एक बार इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उन बच्चों तक पहुंच पाए ये वीडियो जो एक साल से इंतजार कर रहे हैं कि एनटीपीसी के फॉर्म फिलअप करने के बाद कुछ खबर आए उनके एग्जाम को लेकर जो एक साल से नहीं आ रहा था। मैं आपको डायरेक्ट ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर जा रहा हूं। यहां पर देखो, मैं आप सब आ चुका हूं आरआरबी भोपाल की ऑफिशियल वेबसाइट पर और ये बिल्कुल भी फेक नहीं है। आप सभी जाकर आरआरबी भोपाल के या भी बहुत अलग जो जोन है रेलवे के वहां पर जाकर देख सकते हैं। आज के डेट में अगर मैं थोड़ा सा नीचे जाऊं तो आज के डेट में रेलवे के तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है 2/3/2020 को, और ये नोटिस जारी किया गया है एग्जाम को माने टेंडर को लेकर। कुछ तो खबर आई टेंडर को ही लेकर। सही मैं बताऊंगा इस नोटिफिकेशन को खोल कर कि मोटा मोटी आपको समझना क्या है इस नोटिफिकेशन के माध्यम से। तो अगर मैं इस नोटिफिकेशन के ऑफिशियल मैंने डाउनलोड कर कर रखा हुआ है, तो मैं अगर उसको ओपन करूं, ठीक है, अगर मैं इसको ओपन करूं तो आप देख पाएंगे यहां पर आपको ज्यादा कुछ नहीं देखना है, क्योंकि यहां पर बस आपको एक ये चीज बताया गया है कि टेंडर को लेकर जो है वो काम स्टार्ट कर दिया गया है, ठीक है। और थोड़ा नीचे आप आएंगे तो यहां पर देखेंगे आपको बताया गया इतना पैसा लग रहा है एनटीपीसी एग्जाम को लेकर। यहां पर देख लीजिए, बताया for conducting computer based test and all other related activity for NTPC category CN number 10, या एनटीपीसी की ही बात की जा रही है। जो पूरा कॉस्ट आने वाला है जीएसटी को लेकर सरकार बोल रही है वो दो सौ इक्यावन करोड़ सात लाख तैंतीस हजार सात छह सौ इक्कीस रुपए। इससे ज्यादा पैसा तो हम लोग ने फॉर्म दिया है। ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सब तो रेलवे का काम है, टेंडर डिसाइड करना नहीं करना। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है यहां पर आप देखेंगे, यहां पर इंपॉर्टेंट है आप सभी को ये डेट देखना, ये सारा चीज यहां पर बताया गया है। जो टेंडर इशू किया गया वो किया गया है 2/3/2020 को, यानी 2 मार्च आज के दिन। और लास्ट डेट जो है सबमिशन का क्लैरिफिकेशन के लिए वो है 12/3 यानी 12 मार्च को।
और जो प्री बिड कॉन्फ्रेंस होने वाला है ना टेंडर को लेकर, वो 24 मार्च को होने वाला है, यानी अभी तक आपका एग्जाम नहीं होगा 24 मार्च तक। उसके बाद बोला गया है 10 नंबर वाले में release of response and clarification on pre bid queries, ये 7/4 यानी अप्रैल में आ गए हैं और अप्रैल तक भी आपका एग्जाम होने की संभावना अभी तक नहीं है। आगे देखेंगे last date and time for receipt of offers and bid through e tender online, वो 16/4 को है, यानी 16 अप्रैल तक भी आपका एग्जाम होने के चांसेस बिल्कुल नहीं है। फिर नीचे दिया गया है आपको time and date of opening technical bid and receipt in response to the tender, वो भी 16/4, यानी इस नोटिफिकेशन से आपको बस ये बताया गया है कि टेंडर डिसाइड किया जा रहा है। लेकिन ऐसा स्टूडेंट एक यहां से आप चीज निकाल सकते हो कि आपका जो एग्जाम है ना वो मार्च में भी नहीं होगा, ये कंफर्म है। अप्रैल के महीने में भी नहीं होगा, ये भी कंफर्म है, क्योंकि इतना तक तो आपका टेंडर जो है वो डिसाइड होगा, फाइनल होगा। उसके बाद बहुत सारा प्रक्रिया होता है, ठीक है, फिर डेट आएगा एग्जाम का, फिर आपका एडमिट कार्ड, फिर पास वगैरह। वहां पर भी आपको पता है अगर पिछले एग्जाम को देखा जाए रेलवे का तो 15 से 20 दिन ये सब करने में टाइम लगता है, आप, आपने देखा होगा। तो आप मानकर चलो ना, अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको मानकर चलना पड़ेगा कि आपके हाथ में कितने दिन है, मोटा मोटी तो आपको पकड़ कर चलना पड़ेगा ना। तो देखो मार्च आपके पास पूरा हो गया, अप्रैल भी आप पूरा पकड़ सकते हो, यानी 30 30 60 दिन। उसके बाद मई भी अगर मैं बोलूं पूरा पकड़ लोगे तो गलती नहीं है, लेकिन एक सेफ साइड लेकर चलेंगे कि मई में 15 दिन आप पकड़ कर चलो, यानी 75 दिन का टाइम अभी भी आपके पास है रेलवे के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अनुसार। उनके अनुसार की बात कर रहे हैं, उनका कहना है रेलवे के कि इतना दिन तो अभी आपके एग्जाम होने के कोई चांसेस है नहीं। अगर थोड़ा सा और नीचे जाऊंगा तो और कुछ नहीं दिया गया है, बस यही बताया गया है। लेकिन ऐसा स्टूडेंट आप यहां से ये सब चीज जो है वो निकाल सकते हो कि आपको और कितना टाइम चाहिए, आपके हाथ में टाइम और है कितना एग्जाम को लेकर, ये आपको सोचना पड़ेगा। और एक बात, आप यहां पर एक चीज और निकालेंगे कि अगर रेलवे जैसे बोल रहा है, अगर जो जो चीज दिया गया है अगर ये सब चीज टाइम पर हुआ तो एग्जाम मई में कंडक्ट हो सकता है। लेकिन अगर रेलवे का जो रुख रहता है एग्जाम को लेकर, अगर वैसा ही रहा तब तो आप मान कर चलो ये 2-3 महीना मई के बाद भी और टलेगा। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं, अगर यही रुख रहा तब, अगर जैसे इन्होंने बताया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये टाइम पर टाइम हुआ तो एग्जाम मई में हो सकता है 15-20 तारीख तक। लेकिन अगर रेलवे जैसे आप सभी साथ करते आया है कि फॉर्म फिलअप कर दिए बच्चे, कुछ रिस्पॉन्स नहीं, अगर फिर से वही अपना जो आप बोल सकते हो वही सब अपनाया गया ना, तो फिर एग्जाम और मई के बाद जून जुलाई अगस्त टलेगा, कोई माई बाप नहीं है। आपको पता होगा, आपने देखा होगा कल के डेट में, मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन एक बार ले गया हूं, कल के डेट में आपको एक और नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था 29 तारीख को, आइसोलेट कैटेगरी को लेकर। आप सभी को मैंने ये दिखाया नहीं था, लेकिन आप सभी ने देखा होगा क्योंकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन ये नोटिफिकेशन काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप ध्यान से देखना। और एक बात, जितने भी मेरे भाई बहन तैयारी कर रहे हैं, लग जाओ तैयारी में और दिमाग में एक चीज बैठा लीजिए, आपके पास 75 दिन का टाइम है अपने आप को प्रूफ करने के लिए कि आप सभी कर सकते हैं। 75 दिन में लड़ो, कटो, मरो, जो करना है करो, हर एक टॉपिक को पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, ताकि इस बार कम से कम आपका एग्जाम जो है वो निकल पाए। और मैंने आप सभी को टाइमिंग भी बता दिया है क्लास का। क्लास तो हालांकि मैंने कोर्स आपको कितनी बार, आई थिंक 2 बार कोर्स जो है वो कंप्लीट करवा चुका हूं। अभी दोबारा क्लास चल रहा है, लेकिन ये क्लास चला रहा हूं मैं किसके लिए, तो आप सभी को पता है एसएससी, सीजीएल और सीएचएसएल को ज्यादा माइंड में रखते हुए। और आप सभी को पता है कि एसएससी का जो 10+2 का एग्जाम है और एनटीपीसी का जो एग्जाम है, उनके सिलेबस में ज्यादा का अंतर बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। अब आप क्या करना ना, यहां से आप सारे क्लास देख सकते हो, स्टैटिक जीके वाला सारा कवर, सारा टॉपिक आपको कवर करना है। यहां पर 2 टॉपिक मैंने अभी तक करवाया है, सारे टॉपिक एग्जाम से पहले कवर करना है, हर एक टॉपिक का pdf आपको अपने पास रखना है, ठीक है। और बाकी प्रीवियस ईयर जीके का करंट अफेयर तो मैं रिवीजन करवा ही दे रहा हूं, 6 महीने का ऑलरेडी हो चुका है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको pdf का लिंक मिल जाएगा। मैथ के टॉप क्लास क्वेश्चन अभी मैं करवा रहा हूं जो एग्जाम में आ चुके हैं, ताकि वो आप देख पाओ, और सेम रीजनिंग का भी। लेकिन एग्जाम जैसे ही कुछ और नोटिफिकेशन आता है, क्लियर होता है आहिस्ता आहिस्ता, मैं दोबारा से आपको तैयारी स्टार्ट कराऊंगा एनटीपीसी को लेकर प्रॉपर वे में, वो भी टॉप क्लास क्वेश्चन यानी थोड़े हार्ड क्वेश्चन के साथ बेसिक को कवर करते करते। तो ये था आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जहां से आप कुछ आइडिया लगा सकते हो, अपना एक अच्छा स्ट्रैटेजी बना सकते हैं कि आपको एग्जाम से पहले ठीक करना क्या है, ठीक है ना। चलो, वीडियो अच्छा लगा होगा, आप सभी के लिए बेनिफिशियल होगा तो एक शेयर कर दीजिएगा उनके साथ जिनका भी एग्जाम आने वाला है, जो भी एनटीपीसी का फॉर्म फिलअप किए, ठीक है ना। चलिए।